वाले लोग का अगर कम उम्र का लड़का है तो वो अकाल मृत्यु का शिकार बनेगा। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Infrastructure Solution और आज आपको बताएंगे कि पिछले जिस वीडियो में हमने बताया था कि जहां पे रेक्टिफाई करके हमने अपने नए क्लाइंट को जो ऑनलाइन देखे थे और ऑनलाइन हमसे संपर्क किए थे, उनका किस तरह से मैप बना था, क्या उनके साथ दिक्कतें हुई थी, आज उन्हीं सब चीज़ों पे बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि ये प्लान उन्होंने पहले तैयार कर रखा था। तो इनका डायरेक्शन जो था ये आपका नॉर्थ हो जाता था, पीछे आता था यहाँ साउथ, ये ईस्ट था और ये था वेस्ट। अब इसके डिजाइनिंग में आपको भली भांति पता चल गया होगा कि क्या इसमें गलती हुई है और कैसे इसका वर्क हुआ है। तो सबसे पहले चीज़ गलती की बात करें तो हम जैसे देखेंगे, अगर इस डायरेक्शन से देखते हैं, यानी बिल्डिंग का जो रीढ़ है जहाँ vastu पुरुष होते हैं, अगर रीढ़ की बात करें तो ये आपका पूरा बीच मध्य से जाते हुए देखिएगा तो पहले तो आपका सीढ़ी बनता है जो रीढ़ में पड़ता है। दूसरा चीज है ईशान कोण में इन्होंने टॉयलेट बना दिया और इस ईशान कोण में टॉयलेट बनाने से आपको पता है कि vastushastra हमेशा हमें सिखाता है कि ईशान कोण हमेशा हल्का होना चाहिए, पवित्र होना चाहिए। किसी के सर के ऊपर आप टॉयलेट करिएगा या किसी के सर के ऊपर भार डालिएगा तो उसको माइग्रेशन का प्रॉब्लम होगा। तो यही चीज होती है कि परिवार में जब गलत डायरेक्शन में सारा चीज बन जाता है तो वो परिवार छिन्न भिन्न हो जाता है। ईशान कोण में टॉयलेट होने के कारण आपके पास दो चीजें आती है। एक तो मृत्यु का सूचक है, जो गृह स्वामी होगा उसे मरना तय है। तीन साल, सात साल और पंद्रह साल, ये तीनों आपका जो है समय है जिसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा कि इस चीज के कारण आपके घर में कितनी गलती हो सकती है। दूसरी चीज आती है कि सीढ़ी मध्य में गुजरता है तो क्या होता है। सीढ़ी अगर मध्य से गुजरेगा तो उस घर में रीढ़ का प्रॉब्लम, पीठ दर्द और इस तरह की गतिविधि होती रहेगी। चूंकि यहाँ पर सोने वाले को यहाँ से जो एनर्जी आती है, जो आपका पॉजिटिव एनर्जी है, वो अवरुद्ध कर देता है। तो ये जो एरिया है वो पॉजिटिविटी से हट जाता है, यानी फ्रेश एयर यहाँ पे नहीं जा पाता। इसलिए ये हमें फ्री रखना पड़ता है और इस चीज़ को हमें जो है ऑब्वियसली क्लियर रखना पड़ता है। इन्होंने किचन को सिर्फ देखा है, अग्निकोण में किचन डाल दिया है। सिर्फ अग्निकोण में किचन डाल देने से ये सब चीज़ें आपको दुविधापूर्ण बनी रहेगी। दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे जो इन्होंने बनाया था ये भी टॉयलेट बना दिया। और नॉर्थ सॉरी साउथ और वेस्ट, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अगर टॉयलेट बनाते हैं तो क्या होगा। साउथ वेस्ट डायरेक्शन में टॉयलेट बनाने से उसका जो स्वामी है उसको अपना वर्चस्व पता नहीं चलेगा। कितना भी आप आमदनी कर लीजिए, आपके घर की आमदनी रुकेगी नहीं, आपका घर हमेशा डिस्टरबेंस में रहेगा। और चूंकि इसका एंट्रेंस भी सामने से है, सीढ़ी सामने है, एंट्रेंस के सामने सीढ़ी पड़ने से उस घर में कलह का द्वार बन जाता है और घर हमेशा कलहपूर्ण रहेगा, कोई किसी की बात तो मानेगा नहीं। इसी कारण से जब भी घर बनाइए तो vastu के हिसाब से बनाइए। दूसरी चीज थी, ये तो हो गया पहला जो उन्होंने गलती किया था, इसका रेक्टिफाई बोला, बोले कि वो करके दे देंगे, तो उन्होंने खुद ही रेक्टिफाई किया था और भी भारी गलती कर दी। देखिए यही चीज है, ठीक है। सीढ़ी आप बना लिए वो अच्छी बात है, बाहर कर दिए। फिर यहाँ पे टॉयलेट इन्होंने बना दिया, जो आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले कि टॉयलेट यहाँ बनाने से क्या दिक्कत होती है, ये सारी गलती थी। ये बना दिया उन्होंने लॉन्ज एरिया और इसे बना दिया बेडरूम, यानी एक्सीडेंटल रूम बना दिया। जो इस रूम में सोएगा उसे जो है ये दुनिया छोड़ के जाना है, यानी कि जो वृद्ध लोग हैं अब उनको इस धरती से मोह माया नहीं है, उनको इस कमरा में आप सुला दीजिए तो वैराग्य रूम है, यहाँ से वो सीधा परलोक सिधारेंगे। अगर किसी नवयुवक को डाल दिए तो भैया वो बीमारग्रस्त होके और खत्म हो जाएगा। इस रूम को हमेशा कहते हैं एक्सीडेंटल रूम। अगर आप vastu के हिसाब से देखिएगा तो इससे दुर्घटनाग्रस्त रूम कहते हैं। इस रूम में सोने वाले लोग का अगर कम उम्र का लड़का है तो वो अकाल मृत्यु का शिकार बनेगा। अब तो ये हो गई गलती की बात। अब इसका रेक्टिफाई क्या हुआ था, चूंकि छोटा सा प्लॉट है, छोटा सा प्लॉट का रेक्टिफाई हमने दिखाया था। अब देखिए क्या आया है हमारा, उसी तरह से इधर नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ईस्ट वेस्ट। अब देखिए इसका ईस्ट वेस्ट कारण से, इसके ईस्ट वेस्ट सारे डायरेक्शन देखने के बाद आपको अब बताइए कि कैसा लग रहा है, क्योंकि घर का जो ड्राइंग होता है वो स्पेसिफिकली उसी के हिसाब से बनाना पड़ता है। क्योंकि तीन तरफ से इनका पैक था और इधर से ही सिर्फ एक रास्ता इधर से है और एक रास्ता इधर से है, तो इसमें कंडीशन थी सीढ़ी इनको बाहर से रखना था, क्योंकि दो भाई के हिसाब से बनाना है तो दो भाई छोटे जगह में फ्लैट वाइज ही बांटेंगे। रूम बड़ा चाहिए, बारह बाय आठ का पंद्रह, बारह बाय पंद्रह आठ का कमरा है। दूसरा बेडरूम हमारा नौ साढ़े ग्यारह का है और किचन इनका अग्निकोण में जैसा उचारे थे उनको दिया गया। अब था नीचे की पार्किंग के साथ हमें हॉल रखना था, तो पार्किंग हमें इस तरह से रखना है कि जब भी घर बनेगा तो उनका यहाँ पे यूज ज़्यादा होगा। इस पार्किंग का और हॉल का कॉम्बिनेशन जो भी है वो ज़्यादा यूज में आएगा। तो इनका एक टॉयलेट आपका हॉल से खुल जाएगा, दूसरा बेडरूम से अटैच इन्होंने कहा था, क्योंकि आपको भी बता देते हैं कि बेडरूम से जब भी टॉयलेट अटैच करिएगा तो वो vastu दोष ही होगा। उसका निदान सिर्फ यही है कि इसको यहाँ कनेक्शन नहीं डाल के इसे इधर ही कर देते तो बढ़िया रहता।
लेकिन अब चूंकि अब मॉडर्न इतना हो गया है, लोग समझते नहीं है उन बातों को। अब आ गया ग्राउंड फ्लोर पे ये सारी चीज़ें हो गई रेक्टिफाई करने के बाद। दूसरा है कि पूरब उत्तर में चूंकि यही है, ये आपका जो रूम है ये एक्सीडेंटल रूम जैसे बताया था, तो यहाँ पे पुराने जो बुजुर्ग हैं वही सोएंगे या सिर्फ पूजा घर हो सकता है। इस कोना में यही चीज़ रखना है। हॉल भी बड़ा हो गया, ऊपर किचन भी बड़ा हो गया नौ साढ़े आठ का। एक बालकनी पीछे इसलिए छोड़ें क्योंकि इधर से भी पैक था तो अपने में हमने स्पेस बना दिया और आपका घर का सारा सिस्टम इसी में आ गया। अब इस रूम में बुजुर्ग आ गए तो पूजा घर इनको अलग से एक दे दिया। अगर इनको जरूरत बुझाए कि हाँ इसे पूजा घर रखना है, पूजा घर रखिए या फिर स्टोर रूम बना लीजिए। इन दो चीज़ों में आप यहाँ पे बना सकते हैं। तीसरा आता है टॉयलेट सेम स्पेस में है, बारह तेरह का रूम करके एक आपका बाहर खोल दिया और एक अंदर से खुल गया, जो आपका एक स्पेशियस स्पेस मिल जाएगा। इसमें आपका सात सवा सात जहाँ पे आपको इंटीरियर करने में काफ़ी अच्छी होगी। आपको कुछ रेफरेंस दिखा देते हैं किस तरह से टॉयलेट का इंटीरियर होता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी हो और अपने घर में जब भी आप मैप बनाइए तो इस तरह की गलती ना करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।